नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का RAS बाबा पर। हाल ही के अंदर ms dhoni ने एक IPS officer को 15 दिन की जेल करवा दी है। IPS officer को 30 दिन का समय दिया गया है मद्रास हाईकोर्ट के द्वारा कि आपके पास में 30 दिन का समय है, अपने आप को निर्दोष साबित कर दीजिए। तो क्या वाकई में ms dhoni के ऊपर जो आरोप लगा था वो बिल्कुल सही था, या ms dhoni ने जो IPS officer को 15 दिन की जेल करवा दी है वो सही है? मामला क्या है, पूरा मामला हम लोग जानेंगे। लेकिन इस पूरे केस के अंदर राज कुंद्रा किस प्रकार से जुड़े हुए हैं, जिनको हम लोग कहते हैं मास्क मैन। कई बार आप लोगों ने राज कुंद्रा को देखा होगा, अलग-अलग मास्क पहन के जो है वो पब्लिक के सामने आते थे, लेकिन राज कुंद्रा इस पूरे केस से कैसे जुड़े हुए हैं वो आज हम लोग समझेंगे। हिंदुस्तान टाइम्स ने इसको कवर किया है। Madras High Court sentences IPS officer to 15 days in jail on contempt plea filed by MS Dhoni. MS Dhoni वही व्यक्ति हैं जिन्होंने 2007 के अंदर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भारत लेकर आए थे। उसके बाद में 2011 में वर्ल्ड कप भारत के अंदर आया था, वो इन्हीं की कप्तानी के अंदर आया था। उसके बाद में चैंपियंस ट्रॉफी भी भारत के अंदर आई थी, लेकिन बाजी पलटती है और 2013 का जो आईपीएल था उसके अंदर स्पोर्ट फिक्सिंग का आरोप लगता है और खास तौर पर मैच फिक्सिंग का आरोप लगता है, और वो आरोप लगाया जाता है बहुत सारे लोगों के द्वारा, खास तौर पर एक टीवी चैनल था जो कि इनके ऊपर आरोप लगाता है। इस आरोपों की जांच करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने एक मुदगल समिति का जो है वो गठन किया था। मुदगल कौन थे? हरियाणा और पंजाब हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस थे, उनकी अध्यक्षता में, और चार और भी सदस्य थे, उनकी अध्यक्षता में एक समिति गठन होता है। वो समिति जांच करती है और जांच करने के बाद अपनी रिपोर्ट जो है वो दाखिल कर देती है। जैसे ही रिपोर्ट दाखिल करती है तो एक इंसान की एंट्री होती है और वो ये व्यक्ति है g sampath kumar. G sampath kumar Tamil Nadu सरकार के अंदर एक IPS officer थे, सीआईडी ऑफिसर थे और इंस्पेक्टर जनरल थे। उन्होंने इस मामले की जांच की और जांच करने के बाद कहा कि बेसिकली इस पूरे मामले के अंदर लीपापोती की जा रही है। और यही नहीं, ये खुद यानी कि ये और एक टीवी चैनल और था, इन्होंने ये भी आरोप लगाया ms dhoni के ऊपर कि ये ms dhoni जो है वो बेसिकली इस स्पोर्ट फिक्सिंग के लीडर हैं, मतलब वो भी जो है इस चीज के अंदर इन्वॉल्व हैं। जब अक्टूबर 2013 के अंदर मुदगल समिति ने अपनी रिपोर्ट दाखिल कर दी थी, उसके बाद में इन्होंने एलिगेशंस लगाए धोनी के ऊपर। फिर धोनी ने रिटर्न केस जो है वो फाइल किया इन्हीं के ऊपर कि इन्होंने जो आरोप लगाए हैं वो सरासर गलत हैं। लेकिन मामला यहीं पर नहीं रुकता है। ये जो है वो बेसिकली और आरोप लगाते हैं सुप्रीम कोर्ट के ऊपर भी और मुदगल समिति के ऊपर भी, और कहते हैं कि मुदगल समिति ने बेसिकली क्या की है, लीपापोती की है। ठीक है, अच्छा, जब मद्रास हाईकोर्ट के पास में यह मामला पहुंचता है तो मद्रास हाईकोर्ट यह कहता है कि आप लोग यहीं पर रुक जाइए। sampath kumar को कहते हैं कि आप भी कोई एलिगेशन मत लगाइए और ms dhoni को कहते हैं कि आप भी एलिगेशन मत लगाइए, समिति जो है इसकी जांच करेगी।
लेकिन रोकने के बावजूद भी sampath kumar रुकते नहीं है, फिर से वो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर और फिर उस कमेटी के ऊपर टिप्पणी करना शुरू कर देते हैं। मद्रास हाईकोर्ट इस बात को संज्ञान में लेता है और contempt of court का केस जो है वो इनके ऊपर दाखिल कर देता है। और उसके बाद में जब सुनवाई होती है तो इनको 15 दिन की सजा दे दी जाती है और इनको कहा जाता है कि आपके पास में 30 दिन का समय है, आप अपने आप को क्या कर दीजिए, निर्दोष साबित कर दीजिए। ठीक है, तो बेसिकली इनके ऊपर जो है वो 100 करोड़ रुपए का एक डिफॉर्मेशन केस, मतलब मानहानि का जो दावा है वो चेन्नई सुपर किंग्स के जो कैप्टन है ms dhoni उनके द्वारा लगाया गया है। और ये मामला जो है वो अब कहां पर पहुंच चुका है, सुप्रीम कोर्ट के अंदर। मतलब sampath kumar इस मामले को कहां पर लेके गए थे, सुप्रीम कोर्ट के अंदर लेके गए थे। आईपीएल, आईपीएल के अंदर स्पोर्ट फिक्सिंग मामले के अंदर ये जो बेसिकली मुदगल साहब हैं, इनकी समी-, इनकी अध्यक्षता में समिति गठन होता है और एलिगेशंस लगे थे कि बीसीसीआई के जो चेयरपर्सन है उस समय के एन श्रीनिवासन, उनके सन इन लॉ हैं गुरुनाथ मयप्पन, इंडियन सीमेंट्स और Rajasthan Royals team owner Jaipur cricket private limited, जिसके अध्यक्ष कौन थे, राज कुंद्रा। तो राज कुंद्रा के ऊपर भी आरोप लगते हैं कि इन्होंने भी स्पोर्ट फिक्सिंग और मैच फिक्सिंग करवाई है, क्योंकि यही जो थे वो बेसिकली ऑनर थे Jaipur cricket private limited, the owner of the Rajasthan Royals. तो इनके ऊपर भी कई इन्वेस्टिगेशंस होती है और ये भी जो है वो जांच के दायरे में आते हैं। तो मामला जो है वो अब यहां पर है कि 30 दिन के अंदर ips officer को अपने आप को निर्दोष साबित करना पड़ेगा। अगर निर्दोष साबित नहीं होते हैं तो फिर उनको जेल की हवा जो है वो खानी पड़ेगी। ms dhoni ने अपना पूरा जीवन जो है वो योगदान दिया है क्रिकेट के लिए। देखिए, खिलाड़ी जब खेलता है तो उसके ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर रहता है, वो बहुत दबाव में खेलता है। जैसे हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा मोहम्मद शमी, मोहम्मद शमी पहले से ही किसी डिप्रेशन से गुजरते हुए आ रहे थे, लेकिन फिर भी उसके बावजूद उन्होंने वर्ल्ड कप के अंदर जबरदस्त परफॉर्म किया। जब वर्ल्ड कप के अंदर उन्होंने विकेट्स लिए तो उन्होंने सजदा किया था अपने ईश्वर को। जैसे आप लोगों ने सचिन तेंदुलकर को देखा होगा, तेंदुलकर जो हैं जब भी कोई 50 या सेंचुरी बनाते हैं तो वो ईश्वर की तरफ ऊपर देखते हैं और धन्यवाद देते हैं। ठीक उसी प्रकार मोहम्मद शमी ने भी अभी सजदा किया था और उसी सजदे को लेकर कंट्रोवर्सी हो जाती है और मोहम्मद शमी ये कहते हैं कि वाकई में आप इसको भी कंट्रोवर्सी का पॉइंट बनाएंगे तो ये देश फिर मेरे लिए है ही नहीं। मैंने देश के लिए इतना किया है, वर्ल्ड कप में परफॉर्मेंस उठा के देख लीजिए, लेकिन मैंने तो ईश्वर का धन्यवाद किया, ये मेरा तरीका है धन्यवाद करने का। अगर फिर भी आप लोगों को ये बर्दाश्त नहीं है तो हो सकता है कि मैं इस देश को छोड़ दूं। ऐसे कई सारे कमेंट जो है वो मोहम्मद शमी ने किए थे। खिलाड़ी बहुत प्रेशर में खेलता है। जैसे अभी हाल ही के अंदर विराट कोहली जब मैदान में खेल रहे थे तो हमास को सपोर्ट करने वाला एक व्यक्ति जो है वहां पर आता है, लेकिन धोनी को, उनको, कोहली को पता नहीं था कि ये व्यक्ति जो है उनको सपोर्ट कर रहा है। बाद में पता लगता है कि वो जब झंडा लेके आता है तो फिर उसको कोहनी से दूर भी वो कर देते हैं। तो खिलाड़ी के ऊपर बहुत प्रेशर रहता है, अपना जीवन जो है वो पूरा का पूरा उस क्रिकेट के लिए वो वहां पर त्याग देता है, अपने देश के लिए त्याग देता है। तो वो एलिगेशंस को बर्दाश्त नहीं कर पाता है, और वो भी झूठे एलिगेशंस जो उसके ऊपर लगाए गए हैं, उसने वो काम किया ही नहीं है।
ठीक है, ms dhoni की जर्सी जो है सात नंबर की, अब वो रिटायर हो चुकी है। खिलाड़ी तो रिटायर होता ही है, साथ में जर्सी भी रिटायर हो चुकी है। सचिन तेंदुलकर की दस नंबर की जर्सी को भी रिटायर कर दिया गया है। ठीक है, चलिए, तो ये पूरी की पूरी कहानी थी। तो sampath kumar को अब यह साबित करना होगा कि भैया आपने जो है वो एलिगेशंस जो लगाए हैं वो वाकई में सही लगाए हैं। ठीक है, तो अब देखना होगा कि वो सही कर पाते हैं कि नहीं कर पाते। आप हमारे जूनियर अकाउंटेंट कोर्स के साथ में जुड़ सकते हैं। पेपर टू के लिए हमने छह सब्जेक्ट्स का वीडियो कोर्स डिजाइन किया है, जिसमें पेपर वन और पेपर टू की टेस्ट सीरीज भी आप लोगों को दी जाती है। अगर आप लोग चाहें तो टेस्ट सीरीज को अलग से ले भी सकते हैं, पेपर वन और पेपर टू की फुल डिटेल सॉल्यूशन के साथ में। एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कीजिएगा RAS BaBa Deepak Sir, वहां पर आप लोगों को लेक्चर की पीडीएफ तो मिलेगी ही, साथ में टेलीग्राम चैनल है दीपक सर ऑफिशियल और RAS BaBa Deepak Sir Telegram channel को भी आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। कोई भी परेशानी होती है, कोई तकलीफ होती है, लेक्चर्स को आप लोग जरूर शेयर किया करो। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर ली, कर लीजिए। मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।